बेनिफिट्स ऑफ एलोवेरा चेहरे और बालों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है एलोवेरा। तो friends, welcome back to my channel. आइए जानते हैं एक एलोवेरा कैसे अपने बालों और स्किन को फ़ायदे पहुंचाता है। तो फ्रेंड्स, त्वचा की कई समस्याओं के लिए यह एक बहुत ही अच्छा नेचुरल उपाय है। एक ओर जहां एलोवेरा त्वचा की कई समस्याओं का समाधान है, वहीं यह त्वचा को पोषित करने का भी काम करता है। बालों और त्वचा की खूबसूरती निखारने का सस्ता और बेहतर तरीका है। स्किन को नेचुरली मॉइस्चराइज करने के साथ ही यह बालों को सिल्की और शाइनी बनाता है। इसमें विटामिन्स, मिनरल्स और एमिनो एसिड के साथ अन्य पोषक तत्व पाए जाते हैं जो आपके चेहरे को नेचुरल ग्लो देता है। आइए जानते हैं एक एलोवेरा कैसे आपके बालों और स्किन को फ़ायदे पहुंचा सकता है। और चेहरे को पिंपल और दाग धब्बों से बचाना चाहते हैं तो रोज़ाना एलोवेरा जेल लगाएं। एलोवेरा के जूस या जेल को प्रतिदिन चेहरे पर 20 मिनट तक लगाकर ताज़े पानी से धो डालना चाहिए। यह त्वचा को मुलायम बनाने रखने में मदद करता है। यदि इसका नियमित रूप से सेवन किया जाए तो यह त्वचा के यौवन को बरकरार रखने में मददगार साबित होता है। तो दोस्तों, एलोवेरा जेल मेकअप रिमूवर का भी काम करता है। मेकअप हटाने के लिए यदि एलोवेरा जेल का इस्तेमाल करें तो ये बहुत अच्छा होता है। इससे स्किन को किसी तरह का कोई भी नुकसान नहीं होता है। दोस्तों, इसमें एंटी एजिंग गुण और एंटीऑक्सीडेंट भी होता है जो चेहरे से झुर्रियों को हटाने में मदद करता है। एलोवेरा जेल रोजाना लगाने से आपकी त्वचा जवान और खूबसूरत बनी रहेगी। तो दोस्तों, आइए जानते हैं बालों के लिए एलोवेरा के क्या फ़ायदे हैं। बाल यदि बहुत ज़्यादा झड़ते हैं तो एलोवेरा लगाएं, इससे जल्द ही नए बाल उगने लगेंगे। एलोवेरा लगाने से ऑयली स्कैल्प की समस्या से छुटकारा मिलता है, क्योंकि इसमें ऐसे गुण होते हैं जो बालों से मौजूद तेल की अतिरिक्त मात्रा को नियंत्रित करता है। एलोवेरा में विटामिन ए, सी और ई काफ़ी मात्रा में पाए जाते हैं। ये सभी हेल्दी सेल ग्रोथ को प्रमोट करते हैं और बालों को चमकदार बनाते हैं। इसमें मौजूद विटामिन बी ट्वेल्व और फोलिक एसिड बालों को गिरने से रोकने में हेल्प करता है, मदद करता है। एलोवेरा रक्त संचार बढ़ाने में असरदार होता है। जब आप इसे अपनी बालों या स्कैल्प पर लगाते हैं तो यह वहां खून का संचार बढ़ा देता है। इससे बालों की ग्रोथ में वृद्धि होती है। इससे तेजी से नए बाल भी आते हैं। तो दोस्तों, एलोवेरा के गुण कुछ ऐसे भी हैं। एलोवेरा गंजापन दूर करने में भी असरदार है। इससे नए बाल उगाने के गुण होते हैं। इसके लिए एलोवेरा को आप शैम्पू की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, एलोवेरा मुहासों के लिए फ़ायदेमंद होता है। यदि आप भी मुहासों से परेशान हैं तो आप एलोवेरा जेल तथा पपीते के पेस्ट को मिलाकर आप अपने चेहरे पर लगाएंगे तो मुहासों से छुटकारा पा सकते हैं। स्किन के सूजन में भी फ़ायदेमंद होता है एलोवेरा का पौधा। यदि आपका त्वचा पर सूजन या फिर रैशेज हैं तो आप एलोवेरा का जेल इस्तेमाल करके निजात पा सकते हैं। इसलिए एलोवेरा स्किन के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। त्वचा की जलन व छीलन में भी फ़ायदेमंद होता है। यदि आपकी त्वचा में जलन है तो आप एलोवेरा जेल इस्तेमाल कर, कर सकते हैं। तो दोस्तों, त्वचा में खुजली तथा चकत्ते के लिए भी फ़ायदेमंद होता है एलोवेरा जेल। एलोवेरा ठंडक पहुंचाने के लिए काफ़ी अच्छी गुणकारी औषधि मानी जाती है, इसलिए आप एलोवेरा का जेल लगाने से खुजली व चकत्तों से आराम मिलती है। तो दोस्तों, एलोवेरा का इस्तेमाल कैसे करें? स्किन टोन लाइट करने के लिए एलोवेरा का गूदा नींबू और शहद में मिलाकर चेहरे पर लगाइए।